हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Quality Education के इस प्लेटफॉर्म पर। हमारी पॉलिटी की क्वेश्चन सीरीज चल रही थी और पिछले वीडियो में हमने पटवार का जो टेस्ट सीरीज का पेपर हुआ था 16 अगस्त को, जो हमारा फर्स्ट शेड्यूल का टेस्ट पेपर था, उसके मैंने इकसठ से लेकर 80 तक यानी टोटल 20 क्वेश्चंस आपको करवाए थे। आज हम नेक्स्ट 81 टू 100 यानी 20 सवाल और करवाने वाले हैं। नेक्स्ट 20 क्वेश्चंस आपके सामने आने वाले हैं। बहुत ही अच्छे सवाल है और आपको इन 20 सवालों में भी बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। कल के वीडियो को भी आपने बहुत अच्छा पसंद किया, उस सब के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके बहुत सारे अच्छे कमेंट्स आए, आपके अच्छे कमेंट्स ही हैं जो मुझे बहुत प्रेरित करते हैं, मुझे बहुत उत्साहित करते हैं कि मैं और ज़्यादा बेहतर आपके लिए कर पाऊँ। कल के वीडियो में एक दो मैसेज आ रहे थे, एक तो हेमंत जी का मैसेज आ रहा था, एक शर्मा जी का मैसेज आ रहा था कि सर एक ग्रुप बनाइए जिसमें हम सभी पटवारी के कैंडिडेट्स कुछ अगर डिस्कस कर सके। देखो, इस ग्रुप के बारे में मैंने बिल्कुल ऐसे ग्रुप देखे हैं, बहुत सारे टेलीग्राम चैनल पर इस तरह के ऑनलाइन डिस्कशन वाले ग्रुप भी बन रखे हैं। मेरा आपको यहाँ पर सजेशन क्या है, देखो मैं बना दूंगा, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक सजेशन जो मेरा रहेगा और मैं नहीं चाहता कि ऐसा हो, ऐसे ग्रुप में मैंने देखा है कि सिर्फ फालतू की डिस्कशन होती है। रीज़न क्या है, क्योंकि जब मैं इतना बड़ा ग्रुप है, इतना बड़ा चैनल बन रखा है, अगर मैं इसको डिस्कशन के लिए ओपन कर दूंगा तो लगभग दो हज़ार ढाई हज़ार लोग परमानेंट ऑनलाइन रहेंगे और अपना डिस्कशन करते रहेंगे। ऐसे डिस्कशन में कभी भी अच्छी बातें निकल कर नहीं आती है और जो सीरियस कैंडिडेट होते हैं कई बार वो भी उनका कंसंट्रेशन ख़त्म हो जाता है और भटकाव की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह के ग्रुप का कोई भी वास्तव में फ़ायदा नहीं है। आप इनके पीछे मत पड़िए कि आपको कुछ जानने को मिलेगा, वास्तव में कुछ भी नहीं मिलेगा वहाँ पर जानने को, उल्टा आपका वहाँ पर नुकसान होगा, टाइम वेस्ट आपका वहाँ पर होगा और आप भटकाव की दिशा में बढ़ेंगे, तो इसका कोई लाभ नहीं है। इसलिए मैंने कभी भी इस तरह के ऑनलाइन डिस्कशन को ओपन नहीं किया। मुझे पता है कि इससे सिर्फ स्टूडेंट्स का नुकसान होता है, टाइम वेस्ट होता है, ये किसी ज़्यादा काम नहीं आता है। आपको चीज़ें जो भी जाननी है, कुछ भी नई चीज़ें अगर आपको जानने के लिए और आपको पता नहीं चल रहा, आज इतने सारे प्लेटफॉर्म है, कुछ भी नई इन्फॉर्मेशन आती है आपको तुरंत पता चल जाता है, तो उसकी ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपको लगता है कि आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, देखो मैंने यहाँ पर नंबर दे रखे हैं, आप इन नंबर पर पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज करके पूछ सकते हैं अगर आपका कोई बहुत ज़रूरी सवाल हो तो। ध्यान देना, मैं कह रहा हूँ अगर आपको कोई बहुत ज़रूरी सवाल हो वो पूछना है तभी आप इन पर व्हाट्सएप मैसेज करें, क्योंकि आपके लिए तो ऐसा होता है कि वो एक ही मैसेज है, लेकिन मेरे पास हर रोज़ सौ डेढ़ सौ अगर मैसेज आना शुरू हो जाएंगे तो मैं किसी का रिप्लाई ही नहीं कर पाऊँगा। कई कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो बहुत ही ऐसे ही कोई खास उनका सवाल नहीं होता, लेकिन फिर भी बहुत सारे बार बार मैसेज करते रहते हैं, उससे मुझे बहुत दिक्कत होती है, हमें बहुत परेशानी होती है और हमको उनको मजबूरन ब्लॉक करना पड़ता है फिर। तो आपके लिए नंबर खुले हैं, ज़रूर आपके अगर कोई जेन्युइन सवाल होगा तो उसका जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। आपके कोई जेन्युइन प्रश्न है, वास्तव में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही तो आप इन नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज भेज सकते हैं। कोई अच्छा सवाल होगा तो ज़रूर उसको आपका रिप्लाई मिलेगा। ठीक है, तो आज के सवाल की शुरुआत करते हैं। उसके पहले मैं आपको बता देता हूं, जो भी नए कैंडिडेट जुड़े हैं, आर एस प्री, पटवार और Rajasthan Police की टेस्ट सीरीज फिलहाल चल रही है। बहुत सारे कैंडिडेट्स LDC की डिमांड कर रहे हैं, हाई कोर्ट LDC की वैकेंसी आ चुके हैं, तो जल्द ही हम कोशिश करेंगे कि इनकी टेस्ट सीरीज, LDC की टेस्ट सीरीज भी हम स्टार्ट करें। और आप किसकी टेस्ट सीरीज चाहते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। जो भी नए कैंडिडेट हैं, आप ये Quality Education का ऐप डाउनलोड करके इस टेस्ट सीरीज से आप जुड़ सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज किस सिलेबस से है यह मैं आपको पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ। 16 अगस्त को जो पटवार का पहला शेड्यूल का टेस्ट था, जो कि Quality Education के ऐप पर फ्री अवेलेबल है सभी कैंडिडेट्स के लिए, पहला टेस्ट सभी के लिए फ्री था, तो उसके जो पॉलिटी के सवाल थे मैंने वहाँ से लिए, टेस्ट कोड 1021। अब नेक्स्ट संडे को जो 27 सितंबर को आएगा उसको हमारा 1027 यानी 1027 है, यानी सातवां हमारा टेस्ट होने वाला। टोटल 30 टेस्ट है इसमें, उसमें से अभी सातवां टेस्ट होने वाला है। तो जो कैंडिडेट्स अभी भी जुड़ना चाहते हैं तो अभी भी जुड़ सकते हैं। उनके लिए मेरी सलाह है, अगर आप जुड़ते हैं तो आपको पीछे जो 7 टेस्ट यहाँ हो जाएंगे वो भी आपको सारे मिलेंगे। लेकिन अगर आप अभी जुड़ रहे हैं तो आप नेक्स्ट शेड्यूल को, जो हर टेस्ट का शेड्यूल आ रहा है, नेक्स्ट शेड्यूल से फॉलो करना शुरू करें। अभी पीछे वाले टेस्ट को अभी सोल्व नहीं करना है आपको। वो कब करना है, वो जब हम फुल टेस्ट सीरीज चालू करेंगे, एक बार सारा रिवीजन हो जाएगा और एक बार आपका कोर्स पूरा हो जाए तब आप उसको कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इस तरह का सवाल भी मुझे कैंडिडेट्स के द्वारा पूछा गया। आपको पिछले टेस्ट भी मिलेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको आगे के टेस्ट ही देने हैं। ये टॉपिक आपके सामने दिख रहे हैं, इन टॉपिक से आपके पास सवाल आएंगे। पिछले 20 सवालों में कुछ सवाल इन टॉपिक से आ चुके हैं। अब नेक्स्ट सवाल पर देखते हैं। देखो, एक चीज़ मैं यहाँ पर क्लियर करता हूँ, जिला प्रशासन का टॉपिक आपके पटवार में दे रखा है, लेकिन ध्यान रखना जिला प्रशासन का मतलब सिर्फ जिला कलेक्टर से नहीं होता। जिला प्रशासन में उपखंड प्रशासन भी आ जाता है, तहसील का प्रशासन, पटवारी, ये सारे इसमें शामिल हो जाते हैं, ठीक है। और स्थानीय स्वशासन में ग्रामीण और शहरी ये दोनों आते हैं। अब सवाल देखते हैं, राजस्थान में जिला प्रमुख अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? ऑप्शन आपके सामने, फटाफट से जवाब दीजिए, कमेंट कीजिए आपका सही आंसर क्या है, फिर मैं इसका उत्तर बताता हूँ। जिला प्रमुख अपना त्यागपत्र किसको देता है, आप अपने आंसर दीजिए, तब तक मैं आपको इसको थोड़ा सा समझाता हूँ। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि पंचायती राज के 3 स्तर होते हैं। पहले स्तर पर, सबसे निचले स्तर पर ग्राम पंचायत होती है, दूसरे स्तर पर पंचायत समिति होती है, तीसरे स्तर पर जिला परिषद होती है। ये 3 स्तर हो गए, ठीक है। लेकिन जब हम नगर में जाते हैं तो उसके 3 प्रकार है, वो 3 स्तर नहीं है। आप समझ गए होंगे 3 स्तर का मतलब क्या, मैंने पिछली बार ही बता दिया कि एक जिला परिषद होता है, एक जिले परिषद में बहुत सारी पंचायत समिति और एक पंचायत समिति में बहुत सारी ग्राम पंचायत होते हैं। लेकिन ऐसा नगर में नहीं होता, वहाँ पर नगर निगम अलग होता है सबसे बड़े नगरों में, उसके बाद छोटे नगरों में नगर परिषद और सबसे छोटे शहरों में नगर पालिका होती है। ऐसा नहीं हुआ कि एक नगर निगम के अंदर बहुत सारे नगर परिषद होंगे, इसलिए 3 प्रकार हैं, जबकि यहाँ पर 3 स्तर है, इसलिए इसको कहा जाता है त्रिस्तरीय पंचायती राज। क्लियर हो गया यहाँ पर कंसेप्ट। अब अपने सवाल पर आ जाते हैं। राजस्थान में जिला प्रमुख जो होते हैं, जिला प्रमुख ये जो सबसे ऊपर का स्तर होता है जिला परिषद, उसके अध्यक्ष होते हैं। इसके अध्यक्ष को जिला प्रमुख, इसके अध्यक्ष को प्रधान कहा जाता है और सबसे निचले स्तर ग्राम पंचायत के जो प्रमुख होता है उसको सरपंच कहा जाता है। ये अपना त्याग पत्र किसको देता है? जिला कलेक्टर को देता है, जिला परिषद के कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ को देता है, संभागीय आयुक्त को देता है या मुख्य सचिव को देता है। अब देखो मैं समझाता हूँ आपको। देखो यहाँ पर देखते हैं, जो सबसे निचले स्तर पर सरपंच होता है वो अपना त्याग पत्र किसको देगा? इससे एक स्तर ऊपर जाएगा, बीडीओ को देगा। बीडीओ एक प्रशासनिक अधिकारी होता है जो पंचायत के स्तर पर होता है। सर यहाँ पर गांव के स्तर पर वीडीओ कहते हैं आजकल ग्राम सेवक को, अब वीडीओ है ना, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर कहते हैं, ग्राम विकास अधिकारी और पदेन सचिव इसका नाम कर दिया गया। तो वीडीओ इसके ऊपर बीडीओ होता है और यहाँ पर सबसे ऊपर मुख्य कार्यकारी अधिकारी, इसको हम सीईओ कह सकते हैं। ये प्रशासनिक अधिकारी होते हैं इन तीनों स्तर पर। तो सरपंच और वार्ड पंच, जो ये वार्ड पंच नहीं कहेंगे वो सर, उप सरपंच कहेंगे, ये अपना जो त्याग पत्र है वो बीडीओ को देते हैं, ठीक है। और ये जो प्रधान है ये अपना त्यागपत्र, ध्यान रखना, सीईओ को नहीं देंगे, ये अपना त्यागपत्र देंगे जिला प्रमुख को। ये एक स्तर ऊपर जा रहा है, ये भी एक स्तर ऊपर जा रहा है, लेकिन ये प्रशासनिक अधिकारी बीडीओ को यहाँ पर त्यागपत्र दे रहा है। जो प्रधान है वो इसको देगा और जो जिला प्रमुख है ये अपना त्यागपत्र, ये एक स्तर और ऊपर जाएंगे और यहाँ पर देंगे वो संभागीय आयुक्त को, जो संभाग के स्तर पर, ध्यान रखना वो जिला परिषद का प्रमुख जो है वो जिला कलेक्टर को नहीं देगा, वो संभागीय आयुक्त को अपना त्याग पत्र देगा। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। राजस्थान में टोटल सात संभाग है और हर संभाग स्तर पर एक संभागीय आयुक्त होता है जो उसका मुख्य अधिकारी होता है हर संभाग का। क्लियर हो गया। और जैसे मेरा संभाग जोधपुर संभाग आता है तो जोधपुर के संभागीय आयुक्त वर्तमान में शमित शर्मा है। आजकल अभी काफ़ी चर्चा में रहे समित शर्मा को, तो बहुत ही पॉपुलर अधिकारी है वो। जब वो राजस्थान में आपको पता है बहुत ही पॉपुलर चर्चित योजना है, बहुत ही फेमस योजना है निःशुल्क दवा योजना, उनको शुरू करने में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा डॉक्टर शमित शर्मा का, है ना। इस और इस निःशुल्क दवा योजना को पूरे भारत में सराही गई और इस मॉडल को कई राज्यों ने अपनाया था। तो वही समित शर्मा अभी फ़िलहाल वर्तमान में जोधपुर के संभागीय आयुक्त है और बहुत ही तेज़ तरार ऑफिसर माने जाते हैं। तो हर संभाग पर एक संभागीय आयुक्त होता है। हालांकि संभागीय आयुक्त को एक ऐसा पद माना जाता है जो ज़्यादा काम का नहीं है, लेकिन अगर अच्छा अधिकारी हो तो एक अच्छे अधिकारी किसी भी पद पर बहुत अच्छे काम कर सकते हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इन कथनों पर हम विचार करेंगे और फिर बाद में हम बताना कि कौन सा कथन सही है। पंचायत के समय पूर्व विघटन की तारीख से छः महीने के अंदर चुनाव कराने ले, करा लेना आवश्यक है। दूसरा, पंचायत के समय पूर्व विघटित होने के पश्चात पुनर्गठित पंचायत पूरे पाँच वर्ष के लिए कार्य करेगी। दो है, कौन सा कथन सही है आपको बताना, फटाफट से अपने जवाब आप दीजिए। देखो पहला कथन पढ़ते हैं, पंचायत के समय पूर्व विघटन की तारीख से। मान लीजिए कोई भी पंचायत का विघटन पाँच साल पहले हो जाता है तो यहाँ पर लिखा छः महीने के अंदर वापस चुनाव करा लेना ज़रूरी है। तो ये कथन बिल्कुल सही है, छः महीने के अंदर चुनाव होना ज़रूरी है, चाहे वो कहीं पर भी हो। लोकसभा का विघटन हो जाए तो भी छः महीने पहले चुनाव ज़रूरी है, राष्ट्रपति का भी छः महीने पहले चुनाव ज़रूरी है अगर बीच में हट जाते हैं तो।
इसी तरह से विधानसभा सभी में ये छः महीने का लागू होता है, सिर्फ उपराष्ट्रपति को छोड़ पर। उपराष्ट्रपति के बारे में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि उसे कितने टाइम में वापस चुना जाना चाहिए। बाकी सबको छः महीने के अंदर वापस चुनाव हो जाना चाहिए, चाहे सांसद हो, चाहे एमएलए हो, चाहे कोई सा भी ऐसा राजनीतिक अधिकारी होता है। दूसरा है कि पंचायत के समय पूर्व विघटित होने के पश्चात जब वापस नई पंचायत आएगी वो पूरे पाँच वर्ष के लिए कार्य करेगी। ये कथन यहाँ से गलत है। ऐसा ही सरपंच पर भी लागू होता है। कोई अगर सरपंच, नया सरपंच वापस बनकर आता है बीच में, तो वो पूरे पाँच वर्ष के लिए नहीं होता है, बल्कि ये जब बनेगी, अगर मान लो कोई पंचायत ढाई साल में विघटित हो गई तो नई जो पंचायत का चुनाव होगा वो शेष कार्यकाल के लिए होगा, न कि पूर्ण कार्यकाल के लिए। ऐसा क्यों होता है? देखो, आपको पता है राजस्थान में सारे पंचायतों के चुनाव, इतने सारी पंचायतें हैं, है ना, दस हज़ार, अब तो ग्यारह हज़ार से ज़्यादा पंचायत हो गई है, सभी के चुनाव एक साथ कराए जाते हैं। इस बार ऐसी कंडीशन हो गई थी कोरोना के कारण कि अलग अलग टाइम कराया जा रहा है, बाकी सभी का एक साथ चुनाव करवाया जाएगा। अब आप मुझे बताइए कि कोई भी पंचायत बीच में कभी भी विघटित हो सकती है, अगर उन सबका कार्यकाल पाँच पाँच वर्ष वापस रखा जाएगा, जैसा कि लोकसभा में यहाँ पर होता है, तो क्या होगा? उससे ये होगा कि थोड़े टाइम बाद हर पंचायत का अलग अलग टाइम पर चुनाव कराना पड़ेगा। क्या ग्यारह हज़ार पंचायतों में ऐसा संभव है? मुश्किल है। इसलिए ऐसा बनाया गया है कि कोई बीच में विघटित होती है तो वो शेष कार्यकाल के लिए होगी, ताकि सभी का चुनाव वापस एक साथ करवाया जा सके। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, केवल ए सही है, बाकी यहाँ पर गलत होगा। अगला सवाल देखते हैं। राज्य मंत्री परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या हो सकती है, कितनी हो सकती है? उसका जवाब देना है। आप फटाफट से जवाब लिखिए। ये सवाल तो आपको आना चाहिए क्योंकि ये कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। किसी भी राज्य में या फिर केंद्र में भी मंत्रियों की संख्या कितनी हो सकती है, क्या ये निश्चित नहीं है? विधानसभा की, क्योंकि हम राज्य मंत्रिपरिषद की बात करें इसलिए विधानसभा लिखा हुआ है, विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत, विधानमंडल की कुल संख्या का दस प्रतिशत, विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का दस प्रतिशत। अब देखो यह तीन शब्द आए, एक तो आया है विधानसभा, एक आया विधानमंडल, एक आया विधान परिषद। मैं इन तीनों शब्दों को क्लियर कर देता हूँ। कई बार इसमें भी स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज होता है कि विधानमंडल क्या होता है और विधानसभा क्या होता है। देखो जैसे देश में केंद्र में संसद होती है, ऐसे ही राज्य में इसको कहा जाता है विधानमंडल। और इस विधानमंडल के दो यहाँ पर भाग हम कह सकते हैं, दो सदन इसमें होते हैं। एक हम कह सकते हैं उच्च सदन विधान परिषद और दूसरा होता है विधानसभा। तो जैसे संसद होती है केंद्र में, ऐसे ही विधानमंडल होती है राज्य में। उसके दो हिस्से हम दो सदन मान सकते हैं, विधान परिषद और विधानसभा। विधानसभा हर राज्य में होना अनिवार्य है, तभी वो राज्य राज्य की श्रेणी में आएगा। विधान परिषद हर राज्य में होना अनिवार्य नहीं है। वर्तमान में कितने राज्य में, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, अभी केवल छः राज्यों में है, पहले सात में थी। जम्मू कश्मीर में अब विधान परिषद नहीं है, विधानसभा भी नहीं है। विधानसभा हालांकि अब जल्दी बनेगी। अब इस सवाल के आंसर पर आते हैं।
राज्य मंत्रिपरिषद की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? अगर हम देखो, हम 2003 से पहले की बात कर रहे होते हैं तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, लेकिन हम अब 2003 में नहीं हैं, हम 2020 में आ चुके हैं और 2020 में अब ये चेंज हो चुका है, 2003 के बाद ही ये चेंज हो चुका है। अब इसका आंसर ये नहीं होगा, ए ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा। 2003 में एक संविधान संशोधन हुआ, ये संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट कर लेना अगर आप नोटबुक लेकर बैठे हो। क्यों? क्योंकि ये सवाल कई बार कई एग्जाम में रिपीट हो चुका है। किस संविधान संशोधन के तहत मंत्री परिषद की संख्या निश्चित कर दी गई है? तो वो संविधान संशोधन था इक्यानवा संविधान संशोधन 2003। अगर कई बार संविधान संशोधन के बारे में भी सवाल पूछा जाता है, उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट संविधान संशोधन में से ये आता है। इस संविधान संशोधन ये हुआ था 2003 में, अटल बिहारी जी की सरकार थी केंद्र में, उन्होंने एक संविधान संशोधन किया और केंद्र में भी और राज्य में भी यह निश्चित कर दिया कि विधानसभा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा कि विधानसभा और लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का 15% से अधिक मंत्री नहीं हो सकते हैं, मुख्यमंत्री समेत और केंद्र में प्रधानमंत्री समेत। अब मैं आपको बताता हूँ, राजस्थान में टोटल 200 विधानसभा सदस्य हैं। अब उसमें पूछा जाए कि मंत्रिपरिषद की संख्या कितनी हो सकती है तो उसका 15% आप निकाल देंगे तो इसका आंसर आएगा 30। राजस्थान में मुख्यमंत्री सहित 30 से अधिक मंत्री नहीं हो सकते हैं। ये इस इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 के तहत निश्चित कर दिया गया। बी हमारा राइट आंसर होगा। मेरे ख्याल से आपको इस एक सवाल से बहुत कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अब हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ। अगर हम बात करें केंद्र में कितने मंत्री हो सकते हैं तो उसकी संख्या आपको बताई जाएगी 82, ओके, प्रधानमंत्री सहित। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य उपखंड अधिकारी, जिसको हम एसडीओ या एसडीएम भी कह सकते हैं, सब डिविजनल ऑफिसर या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, कौन सा कार्य उपखंड अधिकारी का नहीं है? भू अभिलेख तैयार करना, भू राजस्व की वसूली करना, उपखंड की कानून और व्यवस्था लॉ एंड ऑर्डर को देखना और न्यायिक प्रशासन। फटाफट से अपने आंसर बताइए क्या होगा। एक एसडीएम कौन सा कार्य नहीं करता है? बिल्कुल आपने अधिकांश ने सही जवाब दिया है, इसका सही आंसर होगा न्यायिक प्रशासन। न्यायिक प्रशासन का कार्य उपखंड अधिकारी का नहीं होता है, ठीक है, वो क्योंकि वो राजस्व संबंधी कार्य करता है तो भू अभिलेख तैयार करना ये उसका काम होता है, भू राजस्व की वसूली करना एक एसडीओ के तौर पर और एक एसडीएम के, एक राजस्व अधिकारी के तौर पर उसका ये कार्य होता है, तो भू राजस्व की वो वसूली भी करता है। एसडीएम के रूप में, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के रूप में लॉ एंड ऑर्डर को देखना, धारा 144 लगाना, कहीं पर कानून व्यवस्था बिगड़ जाए तो पुलिस को वहाँ पर भेजना, पुलिस का निरीक्षण करना, ये सारे एसडीएम के कार्य होते हैं, ठीक है। एसडीओ के तौर पर वो विकास, विकास अधिकारी के रूप में काम करता है, यहाँ पर वो एक दंडाधिकारी, एक मजिस्ट्रेट के रूप में काम करता है। कानून व्यवस्था की देखभाल का कार्य भी एसडीएम के जिम्मे आता है, लेकिन न्यायिक प्रशासन ये इसका कार्य नहीं है। इसके लिए अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, वहाँ पर न्यायालय में न्यायिक प्रशासन होता है। देखो यहाँ पर न्यायिक प्रशासन की बात करें, ये एक अर्ध न्यायिक अधिकारी इसको जरूर कह सकते हैं, क्योंकि इसको भी दंडाधिकारी के रूप में न्याय करने का अधिकार होता है, ये जुर्माना भी लगा सकता है, लेकिन ये एक न्यायिक प्रशासन के रूप में ये कार्य नहीं करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नीचे कुछ कार्यकारी शक्तियाँ दी गई है, इनमें से कौन सी शक्ति संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में, देखो टोटल बारह अनुसूची है, ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित पंचायती राज संस्था को दी जाने वाली शक्तियों में शामिल नहीं है। आपको कथन ये दिए हुए हैं, अ में लिखा हुआ पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन, मत्स्य पालन लिख सकते हैं, यहाँ पर मुर्गी पालन भी आता है, मुर्गी पालन भी आप लिख सकते हैं। स्कूली शिक्षा, तकनीकी शिक्षा और गरीबी उन्मूलन, कौन सा कार्य पंचायतों का नहीं है? मैं सीधा सीधा आपको यहाँ पर तो पंचायती राज संस्थाओं में ग्यारहवीं अनुसूची, टोटल बारह अनुसूची है, तो ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। इसमें टोटल कितने विषय ये सवाल पूछा जाता है, इसका आंसर हो जाएगा टोटल उनतीस विषय हैं। उनतीस विषय में कौन कौन से विषय शामिल ये पूछा जा रहा है, क्या इनमें से ये विषय शामिल है? तो देखो पशुपालन, डेयरी, मत्स्य पालन, मुर्गी पालन, कृषि करना, है ना, ये सारे के सारे इसमें उनतीस विषयों में शामिल है, तो बिल्कुल सही जवाब है। स्कूली शिक्षा, क्या स्कूली शिक्षा पंचायतों का काम है क्या? तो बिल्कुल पंचायतों में भी जो प्राथमिक शिक्षा है और जो माध्यमिक स्तर की शिक्षा है उनके देख रेख करने का काम भी पंचायतों को सौंपा हुआ, तो ब भी राइट है। तकनीकी शिक्षा इसमें शामिल है या नहीं है? देखो गरीबी उन्मूलन, पहले मैं इस पर बात कर लेता हूँ, गरीबी उन्मूलन शामिल, उन्मूलन शामिल है या नहीं है? तो गरीब, ये जो ग्यारहवीं अनुसूची में विषय है, जो उनतीसवां विषय है, लास्ट जो उनतीसवां विषय है वो यही है, गरीबी उन्मूलन। गांव में अगर गरीबी भी है तो गरीबी किस तरह से दूर किया जाए, किस तरह से लोगों को रोजगार दिया जाए, ये भी काम पंचायत को दिया हुआ है। तकनीकी शिक्षा की बात करें, ये शामिल है या नहीं है? देखो ध्यान देना, इसमें तकनीकी प्रशिक्षण तो शामिल है, प्रशिक्षण अलग चीज़ है, तकनीकी शिक्षा अलग चीज़ है। तकनीकी शिक्षा में जैसे बीटेक हो गया, बीई हो गया, कोई डिप्लोमा हो गया, इस तरह की ये हो गया तकनीकी शिक्षा। जबकि तकनीकी प्रशिक्षण में तो किसी भी प्रकार का टेक्नोलॉजी वाला प्रशिक्षण हो सकता है, तो ये विषय तो शामिल है, लेकिन तकनीकी शिक्षा शामिल नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा अ, ब और द. तो अ, ब और द हमें ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अ, ब और द. ऐसे आप मुझे बताइए बारहवीं जो हमारी अनुसूची है उसमें टोटल कितने विषय हैं, ये आप मुझे कमेंट में लिखकर फटाफट बताइए। हम नेक्स्ट सवाल लेते हैं।
Rajasthan Police विभाग में ऑनलाइन एफआईआर, एफआईआर तो आप जानते हैं, यहाँ पर बता रहा है ऑनलाइन एफआईआर ये योजना कब शुरू की गई है, तो ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। ये थोड़ा कुछ नया सा सवाल लग रहा है, पुलिस विभाग के बारे में पूछा जा रहा है कि पुलिस विभाग में ऑनलाइन एफआईआर योजना। देखो एफआईआर पहले तो आपको पता होना चाहिए, एफआईआर इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है मुझे आप कमेंट में लिखकर बताइए। एफआईआर का फुल फॉर्म क्या होता है पहले तो फटाफट ये कमेंट में मुझे आप लिखकर बता दीजिए। अब मैं बताता हूँ, ऑनलाइन एफआईआर योजना ये शुरुआत हुई 18 दिसंबर 2006 से और राजस्थान में सबसे पहले ये जयपुर ग्रामीण से इसकी शुरुआत होती है। आप मुझे कमेंट में बताएं एफआईआर का पूरा नाम। क्लियर है, ये सवाल क्लियर हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत अच्छा वीडियो में लेकर आऊँगा पुलिस विभाग से जुड़ा पुलिस सुधार ना। भारत में पुलिस पुलिस लोगों की सहायता के लिए होती है, लेकिन लोग सबसे ज़्यादा पुलिस से ही डरते हैं, है ना। पुलिस में ऐसी क्या क्या कमियां हैं, पुलिस में क्या सुधार होना चाहिए, सुधार के लिए अब तक क्या क्या किया गया है, ये RAS मेंस का टॉपिक होगा। RAS मेंस के लिए मैं और साथ में RAS इंटरव्यू के लिए भी काम आएगा। मैं इंटरव्यू के लिए इस तरह का टॉपिक पढ़ रहा हूँ तो आपको ज़रूर उसके बारे में भी थोड़ा सा आपको भी अवगत कराऊंगा, ठीक है। तो बहुत जल्द 28 तारीख को, फिलहाल देखो यहाँ पर 28 तारीख को हमारे गाँव में भी चुनाव चल रहे हैं सरपंच के, तो दिन भर में बहुत शोर शराबा होता है, दिन में मैं वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं कर पाता हूँ, तो आपके लिए मैं वीडियो रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। रात को ये वीडियो रिकॉर्ड होता है और दूसरे दिन आपके पास पहुँचता है। तो 28 तारीख को जैसे ही चुनाव हो जाते हैं उसके बाद से मैं कोशिश करूँगा कि दिन में आपके लिए रिकॉर्डेड जो वीडियो होगा वो आ, हो सकता है कि बिल्कुल कैमरे के सामने मैं इसको लेकर आऊँ और उसको आपको बताऊँगा, ठीक है। तो 28 तारीख के बाद में आपको रेगुलर और दूसरे तरह के करंट अफेयर्स के इस तरह के वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि बहुत जल्द लेकर आऊँगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य तहसीलदार का नहीं है। देखो ध्यान देना, ये सारे के सारे सवाल जिला प्रशासन के टॉपिक में आपको पूछे जा सकते हैं। जिला प्रशासन का एक टॉपिक जो है वो पटवारी में दिया हुआ है। ये RAS मेंस में भी बहुत काम का है आपका। RAS मेंस में तहसीलदार, पटवार, इन सब के बारे में टॉपिक दिया हुआ है। जो लोक प्रशासन आप पढ़ेंगे उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तहसीलदार का कौन सा कार्य नहीं है ये पूछ रहा है। तहसील में पीडीएस, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो सर्विस होती है, ठीक है, उसके तहत सस्ते मूल्यों की दुकानों का नियंत्रण करना। जो राशन की दुकानें होती है, पीडीएस की दुकानों को हम राशन की दुकान हमारी भाषा में कह सकते हैं, राशन दुकानें होती हैं, उनके देख रेख करना, उनका नियंत्रण करना, क्या ये तहसीलदार के अधिकार में आता है? बिल्कुल आता है, सही है। तहसील में सड़कें बनवाना, उनकी देखरेख का कार्य करना, क्या ये तहसीलदार के अंदर आता है? प्रोटोकॉल के दायित्व पूरा करना, प्रोटोकॉल कुछ भी हो सकता है, जैसे बाहर से मुख्यमंत्री आ रहे हैं, कोई मंत्री आ रहे हैं, उनकी आगवानी करना, कलेक्टर साहब आ रहे हैं, और और भी बहुत सारे प्रोटोकॉल हो सकते हैं। प्रोटोकॉल के दायित्व पूरे करना, ये बिल्कुल ये तहसीलदार, उपखंड, कलेक्टर सभी के दायित्व होते हैं। तहसील में विभिन्न विकास योजना और राहत कार्यों की देखरेख करना, ये भी होता है। जो एक मैंने आपको बताया ये नहीं होता है, वो है आंसर बी।
तहसील में सड़कें बनवाना, अब सड़कें बनवाना तहसीलदार का काम नहीं है, उनकी देख रहे हैं सड़कें बनवाना, देख रेख करना, ये पीडब्ल्यूडी सार्वजनिक निर्माण विभाग जो है उनका काम है, न कि तहसीलदार का। इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये तहसीलदार का काम नहीं है। तहसीलदार और पटवारी ये राजस्व विभाग से जुड़े होते हैं, जबकि उपखंड अधिकारी जो होते हैं और कलेक्टर जो होते हैं वो राजस्व विभाग से जुड़े हुए नहीं होते हैं। अगला सवाल, राज्य विधानसभा से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत प्रत्येक राज्य की विधानसभा में अधिकतम 500 सदस्य और न्यूनतम 60 सदस्य होंगे। यहाँ पर कथन बी क्या कह रहा है, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। तो बात तो सही लिख रही है, अब यहाँ पर जो कन्फ्यूज़न हो रहा है ना वो ये हो रहा है कि आर्टिकल सही है कि नहीं है। अब आपको कुछ कुछ आर्टिकल भी अच्छे से ध्यान में होने चाहिए, अगर आर्टिकल याद नहीं है तो भी प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आजकल किसी भी एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा आर्टिकल भी पूछे जा रहे हैं। पॉलिटी में जो सबसे ज़्यादा मुश्किल होते हैं वो आर्टिकल्स ही याद करना ही होते हैं। मैं बहुत जल्द कोशिश करूँगा अट्ठाईस तारीख के बाद कि आपको आर्टिकल का भी एक वीडियो बना कर दूँ जिसमें सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बता दूंगा मैं। अब देखो तीन सौ पंचानवे आर्टिकल्स याद रखना आपके लिए बहुत मुश्किल है। मैं पॉलिटी का ही टाइम से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन तीन सौ पंचानवे मुझे भी याद नहीं रहते, कहीं कहीं कुछ आर्टिकल्स दिमाग से निकल ही जाते हैं। तीन सौ पंचानवे याद करना बहुत मुश्किल काम है। अब हमें क्या करना है, इसके लिए तीन सौ पंचानवे याद नहीं करना है, तीन सौ पंचानवे आते भी नहीं है, हम जो महत्वपूर्ण है उसको याद कर लेंगे। तीन सौ पंचानवे याद करने की कोशिश करेंगे तो जो इम्पोर्टेंट है वो भी भूल जाएंगे। तो जो वास्तव में केवल इम्पोर्टेंट है केवल उन्हीं को याद करेंगे तो नाइन्टी परसेंट चांस हो गया कि वहीं से सवाल पूछ लेंगे, लेकिन टेन परसेंट गारंटी तो उसकी भी नहीं है, कहीं से भी सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन हम नाइन्टी परसेंट को तो अच्छा कर लेंगे। तो मैं ये कुछ आर्टिकल्स आपको अच्छे से करवाऊँगा। तो बात करते हैं नेक्स्ट, विधानसभा को समय से पूर्व अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत राज्यपाल भंग कर सकता है। और आगे लिखा हुआ अनुच्छेद एक सौ उनसठ थ्री, एक सौ उनहत्तर तीन के तहत राज्य के चुनाव क्षेत्रों से वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष मतदान द्वारा विधानसभा का चुनाव होता है। जो लिखा हुआ है वो सारी बातें सही लिखी हुई है, लेकिन यहाँ पर जो मिस्टेक आ रही है वो आर्टिकल्स की आ रही है। अब मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर मिस्टेक है। देखो यहाँ पर अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत ये जो बात लिखी हुई है ना, ये अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में जो बात लिखी हुई वो गलत है। ये बात जो लिखी हुई है कि विधानसभा में अधिकतम पाँच सौ सदस्य हो सकते हैं, न्यूनतम साठ सदस्य, ये बात तो सही है, लेकिन ये आर्टिकल एक सौ सत्तर में मिलेगा, वो विधानसभा से जुड़ा हुआ है। एक सौ अड़सठ में विधानमंडल का उल्लेख है कि एक विधानमंडल होगा जो तीन अंगों से मिलकर बना होगा, विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल। और ये भी लिखा हुआ कि विधान परिषद सभी राज्यों में है नहीं होगी, ठीक है, अनिवार्य नहीं है। तो ये एक सौ अड़सठ में लिखा हुआ है, एक सौ सत्तर में ये लिखा हुआ है, ये जो बात अ में लिखी है, यानी कि ये अ गलत हो जाता है। अब देखो अगर आप सिर्फ अ के आधार पर भी देखो कि अ गलत हो जाता है तो कौन सा सही है, तो ये वाला तो गलत हो जाता है जिसमें अ है, ठीक है।
अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत विधानसभा कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, बिल्कुल सही है। विधानसभा कार्यकाल पाँच और एक सौ बहत्तर में लिखा हुआ है तो ब राइट है, ठीक है, तो ब राइट है, तो ब जिसमें आ रहा है वो राइट ऑटोमेटिक हो जाता है, सी यहाँ से राइट हो जाता है, ब और स। विधानसभा को समय से पूर्व अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत राज्यपाल भंग कर सकता है, बिल्कुल विधानसभा भंग की जा सकती है और एक सौ चौहत्तर के तहत ऐसा हो सकता है, तो स भी यहाँ पर राइट है। अब जो द में लिखा हुआ है ब स द ऑप्शन ही नहीं है तो द ही द वैसे ही गलत हो जाता है। वन सिक्सटी नाइन क्लोज थ्री, इसके अनुसार यहाँ पर क्या है वो देखते हैं। तो देखो वन सिक्सटी थ्री में क्या लिखा हुआ है, वन सिक्सटी नाइन थ्री में वन सिक्सटी नाइन किससे संबंधित है, जो वन सिक्सटी नाइन है वो संबंधित है विधान परिषद के सृजन और उत्साधन, यानी उसको समाप्त करना। तो विधान परिषद के सृजन और उत्साधन यानी उसको समाप्त करने से संबंधित है। क्लोज थ्री में ये लिखा हुआ है कि विधान परिषद का सृजन या उसको समाप्त करना ऐसा संसद जो करती है वो संविधान संशोधन के तहत शामिल नहीं होगा, एक ऐसा वन सिक्सटी नाइन थ्री में लिखा है। इसका मतलब ये जो बात लिखी हुई है अभी यहाँ पर ऑप्शन द भी यहाँ पर गलत हो जाएगा, तो ब और स इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एट्टी नाइन, राजस्थान में सर्वप्रथम बीकानेर रियासत ने, देखो एक सवाल तो यहीं से क्लियर हो गया, सर्वप्रथम बीकानेर रियासत ने पंचायती राज के संबंध में कानून बनाया कौन से सन में, ये पूछा जा रहा है। देखो ये सवाल थोड़ा सा बिल्कुल नया लग रहा है, इसका सही आंसर मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन डी 1928 में। ये तो था स्वतंत्रता से पहले बीकानेर रियासत है ना, महाराजा गंगा सिंह होते हैं, उस समय पंचायती राज के संबंध में कुछ कानून उन्होंने बनाए थे। और स्वतंत्रता के बाद आपको पता है सबसे पहले काम काम देखो उन्नीस सौ बावन से शुरू हो जाता है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया जाता है, लेकिन फेल हो जाता है पूरी तरह से, नहीं चलता है उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम। उसके बाद वापस प्रयास किए जाते हैं और दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ पंचायती राज लागू किया जाता है भारत में। हालांकि सिर्फ नाम मात्र था, चला बिल्कुल भी नहीं। पंचायती राज लागू कर दिया था पर पंचायती राज ये भी पूरी तरह से फेल रहा। वास्तव में पंचायती राज को शक्तियाँ मिली जब तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन पारित होता है, इसको संवैधानिक दर्जा मिलता है पंचायतों को, तभी जाकर पंचायतों को वास्तविक सशक्तिकरण होता है, क्योंकि अब संविधान में लिख दिया गया अब हर पाँच साल में चुनाव कराना जरूरी है, पंचायतों को फंडिंग देना ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ से सरपंच बन रहे हैं, प्रधान बन रहे हैं, उनके पास में वास्तविक पावर आ रही है। पहले बस ठीक है लागू कर दिया, न तो टाइम पे कभी चुनाव होते थे, न कभी इनको फंडिंग दी जाती थी, तो वास्तव में केवल नाम मात्र के था। और इसका रीज़न भी है, रीज़न बताता हूँ। देखो उन्नीस सौ उनसठ में लागू किया, उसके बाद से भारत पर लगातार आपदाएं आती रही। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने आक्रमण कर दिया, है ना, पूरे भारत सदमे में था। तो देश को कभी अवसर ही नहीं मिला कि इन पंचायतों पर निचले स्तर पर ध्यान दे। अभी देश ही नहीं संभल पा रहा था, नया नया देश आज़ाद हुआ। बासठ पे तिरसठ चौंसठ में देश में भयंकर अकाल पड़ा था, हम उसी से जूझ रहे थे। पैंसठ में पाकिस्तान ने आक्रमण कर दिया था, इकहत्तर में फिर से पाकिस्तान ने आक्रमण कर दिया था, उन्नीस सौ पचहत्तर में देश में आपातकाल लग गया था। उसके बाद से वापस प्रयास शुरू होते हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर में अशोक मेहता समिति गठित होती है, लेकिन उसके बाद से सरकार स्टेबल नहीं हो पा रही थी और भारत कई तरह की समस्याओं से जूझ रहा था। उसके बाद राजीव गांधी जी की सरकार आती है, उन्होंने कुछ कोशिश की और इन कोशिशों के बाद ही ये जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हो पाता है। और उसके बाद से अब यहाँ पर लगभग 25 साल हो गए हैं कि लगातार सही से चुनाव हो पा रहे हैं। तो देखो, मैंने आपको पंचायती राज की पूरी कहानी शॉर्ट में यहाँ पर बता दी है। अब नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, ठीक है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, यह सिद्धांत किसने निर्मित किया था? विनोबा भावे, पॉल एपलबी, बलवंत राय मेहता या अशोक मेहता? आप जानते होंगे इस सवाल का सही आंसर क्या है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, बलवंत राय मेहता। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है ना, इसको यहाँ पर पंचायती राज का जनक भी कहा जाता है। ये बलवंत राय मेहता जी राजस्थान में एक बलवंत सिंह मेहता थे, वो अलग है, ध्यान रखना, वो बलवंत सिंह मेहता, ये बलवंत राय मेहता है। ये पहले गुजरात के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे। तो इनको पंचायती राज को कैसे निचले स्तर पर पंचायती राज को, सरकार को, स्थानीय स्वशासन को सक्सेस बनाया जा सकता है, इनके लिए एक समिति गठित हुई थी, उनका अध्यक्ष बनाया था बलवंत राय मेहता को। तो पंचायती राज के लिए गठित समिति, उनके अध्यक्ष कौन थे? बलवंत राय मेहता। ये समिति उन्नीस सौ सत्तावन में गठित की गई थी। इन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में अपनी रिपोर्ट दी थी और 2 अक्टूबर यानी 2 अक्टूबर महात्मा गांधी जी की जयंती, क्योंकि महात्मा गांधी क्योंकि महात्मा गांधी का ही सपना था ग्राम स्वराज का, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पूरे यहाँ पर देखो नागौर में सबसे पहले लागू किया गया पंचायती राज को और पंचायती राज की शुरुआत कर दी गई। ठीक है, तो बलवंत राय मेहता। अब देखो यहाँ पर एक सवाल पूछा जाता है, पहले किसी एग्जाम में आ रखा है कि जो पंचायती राज की समिति थी उसका उद्देश्य क्या था। तो ध्यान देना, उसका उद्देश्य पंचायती राज लागू करना, ये उद्देश्य नहीं था। इसका उद्देश्य आप लिखेंगे लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, ये जो मैंने लिखा है ये इसका उद्देश्य था। तो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है? केंद्रीकरण का मतलब है पावर को एक जगह इकट्ठा करना, और विकेंद्रीकरण इसका उल्टा कि जो पावर है वो एक जगह पर नहीं होनी चाहिए, उस पावर को आप अलग अलग जगह पर डिसेंट्रलाइज बांट दीजिए, हर गांव के पास ताकत आ जानी चाहिए, इसको कहते हैं विकेंद्रीकरण। ठीक है, तो लोकतंत्र की जो पावर है वास्तव में वो वास्तव में लोगों के पास पहुंचनी चाहिए, डिसेंट्रलाइज करना, ये यहाँ पर दिया था बलवंत राय मेहता ने। अशोक मेहता भी इस पंचायती राज की समिति से जुड़े हुए थे, आगे पढ़ेंगे। अब 1977 में इन्होंने यहाँ पर समिति गठित की, उसके अध्यक्ष थे। विनोबा भावे या आज़ादी के समय इनका नाम आता है। इनके बारे में एक तो भूदान आंदोलन का सवाल पूछा जाता है कि भूदान आंदोलन की शुरुआत किसने की, तो इन्होंने ही की थी। ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। भूदान यानी ज़मीन का दान करना, ये लोगों से बहुत जगह ज़मीन इन्होंने मांगी थी, किसानों को दी थी, इस तरह से भूदान आंदोलन था। दूसरा, इनके बारे में एक सवाल और पूछा जाता है विनोबा भावे के बारे में। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था, ये लगभग 1942 के आसपास इन्होंने एक व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था। आ, मुझे यहाँ थोड़ा कंफर्म नहीं है, 1940 या 1942 को आप देख लेना। व्यक्तिगत सत्याग्रह इंपॉर्टेंट ये है कि सवाल पूछा जाता है जो व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया था उसमें से पहले सत्याग्रही कौन थे, तो पहले सत्याग्रही में विनोबा भावे का नाम आता है, वो पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही थे महात्मा गांधी जी के। दूसरे कौन थे, तो दूसरे में नाम आता है जवाहरलाल नेहरू का। पॉल एप्पल भी, देखो पॉल एप्पल भी ये अमेरिकी सरकार में थे, अमेरिकी सरकार में किसी पद पर थे, लेकिन उन्होंने भारतीय प्रशासन के बारे में उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है, इसलिए यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर इनका नाम दिया है। अब देखते हैं अगला सवाल 91, नगर निगम आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था नगर निगम में अब मुख्य कार्यकारी अधिकारी के बजाय वहाँ पर कमिश्नर होता है। तो नगर निगम कमिश्नर जो होता है उनकी नियुक्ति कौन करते हैं? मैंने आपको बताया था नगर निगम का जो आयुक्त है वो सामान्यतः एक आईएएस अधिकारी होता है, और ऐसे ही नगर पालिका में, नगर परिषद में वो सामान्यतः एक आरएस अधिकारी हो सकता है राजस्थान में, ठीक है। तो ये आरएस अधिकारी नगर पालिका नगर परिषद में हो जाएंगे और आईएएस हो जाते हैं नगर निगम आयुक्त। इनकी नियुक्ति किसके द्वारा होती है? मेयर द्वारा। मेयर कौन होता है? जो नगर निगम का जो अध्यक्ष होगा, जो राजनीतिक रूप से चुना जाता है, वो मेयर होता है। जिला परिषद द्वारा, अब जिला परिषद का तो कोई काम ही नहीं है, नगर निगम बिल्कुल अलग है, जिला परिषद अलग है। एक जिले में नगर निगम हो सकता है लेकिन जिला परिषद का काम यह नहीं होता है। राज्य सरकार द्वारा या जिला मजिस्ट्रेट द्वारा, जिला मजिस्ट्रेट का भी यहाँ पर काम नहीं है, मेयर भी इसका नियुक्त नहीं करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज्य की सरकार के द्वारा नगर निगम आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। किस नगर निगम में कौन से आयुक्त होंगे ये सरकार तय करती है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा राज्य के सरकार द्वारा। लोकतंत्र की जड़ों की ओर, ऐसा जो एक प्रस्ताव ये किस समिति द्वारा अपनी रिपोर्ट में प्रस्तुत किया गया? बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, एल एम लक्ष्मी मिल संघवी समिति और सादिक अली समिति। देखो पहले तो मैं आपको बता दूं ये सारी समितियां पंचायती राज से जुड़ी होती हैं। आपको अगर कई बार सवाल पूछा जाता है इनमें से कौन सी समिति पंचायती राज से जुड़ी हुई है या कौन सी समिति पंचायती राज से संबंधित नहीं है, ऐसा सवाल भी पूछा जा सकता है। तो ये चार तो आपको ध्यान में रखना ही है। ये बलवंत राय मेहता समिति, उसके बाद अशोक मेहता समिति, ठीक है, एक पी के थुंगन समिति आई थी, एक ए, ये जो लक्ष्मीमल सिंघवी समिति है ये भी पंचायती राज से जुड़ी हुई थी, ठीक है। तो ये सारी समितियाँ पंचायती राज से जुड़ी हुई। एक जीवी के राव समिति भी आती है, वो भी पंचायती राज से जुड़ी हुई है। तो ये सारी समितियाँ पंचायती राज से जुड़ी हुई है। अब ये जो सवाल है उस पर आते हैं, लोकतंत्र की जड़ों की ओर ये प्रस्ताव थोड़ा सा नया सवाल आपको लग सकता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अशोक मेहता समिति। अब मैं यहाँ पर आपको इनके बारे में कुछ फैक्ट देता हूँ।
ये उन्नीस सौ सत्तावन में गठित की गई थी, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट आपको सवाल पूछा जाता है, इसने अपनी रिपोर्ट दी थी 1959 में और 2 अक्टूबर को इसकी त्रिस्तरीय पंचायत, इसी की सिफारिश के आधार पर त्रिस्तरीय पंचायती राज भारत में लागू किया गया। अशोक मेहता समिति, ये 1977 में गठित की गई थी, 1978 में इसने अपनी रिपोर्ट भी दी थी। 1977 में ध्यान रखना, ये अशोक मेहता समिति उस समय भारत में यहाँ पर कांग्रेस की सरकार हट गई थी। पहली बार हुआ था 1975 में, यहाँ पर ऐसा हुआ था, आपातकाल लगा था, उसके बाद 1977 में चुनाव हुआ और कांग्रेस को बड़ी यहाँ पर पराजय मिली थी। 1977 में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार भारत में बनी थी, ठीक है, जनता दल, जनता पार्टी की वहाँ पर सरकार बनी थी, मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री बने थे, उन्होंने इस समिति को गठन किया वापस पंचायती राज को शुरू करने के लिए, ठीक है। तो ये अशोक मेहता समिति हो गई। इसके बाद आती है लक्ष्मीमल सिंघवी समिति। ये लक्ष्मीमल जो थे बड़े जानकार थे कानून के, कानूनविद थे, इनके अभी सुपुत्र है, आप जानते होंगे अगर अभिषेक मनु सिंघवी जी हैं, वो एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट में। लक्ष्मीमल सिंघवी समिति ये राजीव गांधी जी की सरकार में भी रहे थे। इन्होंने इनकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई थी 1986 में। देखो इन्होंने भी यहाँ पर ये सिफारिश की थी भाई जब तक संवैधानिक दर्जा नहीं देंगे तब तक इसमें ज़्यादा कुछ होने वाला नहीं है। तो 1986 में लक्ष्मीमल सिंघवी समिति को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है पंचायती राज में। इसके बाद ये सादिक अली समिति, इसको ध्यान में रखना, ये राजस्थान सरकार, देखो ये सारी की सारी ऊपर वाली केंद्र सरकार की थी, ये राजस्थान सरकार की थी और ये 1964 में गठित की गई थी राजस्थान में पंचायती। राजस्थान में एक और आती है हरलाल खर्रा समिति, ठीक है, उनके बारे में भी आप ध्यान, ये ध्यान रख सकते हैं। हर हरलाल खर्रा समिति ये भी राजस्थान से संबंधित है, पंचायती राज से ही है। तो सादिक अली समिति, हरलाल खर्रा समिति ये राजस्थान से संबंधित है, ये केंद्र सरकार से संबंधित है। क्लियर हो गया यहाँ से सवाल। आगे और आएगी अभी समिति, उनके बारे में बात करेंगे। ग्राम सभा का गठन होता है, देखो इस तरह का सवाल मैं आपको बता चुका हूँ। ग्राम सभा, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ ग्राम सभा का उल्लेख कहाँ पर है। पूरा जो पंचायती राज का यहाँ पर है वो आर्टिकल 243 है, 243 ए से लगाकर ओ तक, यानी क से लेकर ण तक, ऐसा हम कह सकते हैं। अनुच्छेद 243 में पूरा भाग 9 यहाँ पर समाया हुआ है और क से लेकर ण तक यहाँ पर पूरे जो पंचायती राज है उसके बारे में दिया हुआ है, ठीक है। और 243 पी से लेकर जेड जी तक यहाँ पर आपको भाग 9 का मिलेगा, यानी पूरे जो नगर पालिका अधिनियम है वो सारा का सारा इसमें आपको मिलेगा, ठीक है। तो दो फैक्ट मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया। अभी कह रहा है ग्राम सभा कहाँ लिखी हुई है, तो ग्राम सभा जो पहला ही आर्टिकल है टू फोर्टी थ्री ए, दो सौ तैंतालीस ए में ही, दो सौ तैंतालीस ए के अंदर ही यहाँ पर ग्राम सभा का उल्लेख हमें मिलता है। और ग्राम सभा किसको कहते हैं, तो मैंने आपको ये पहले बता दिया है। सिर्फ पंच और उप सरपंच मिलकर बनता है, नहीं। ग्राम पंचायत क्षेत्र में निवास कर रही समस्त जनता से, तो इसका आंसर ये भी गलत है। पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में पंजीकृत सदस्य थे, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा ग्राम पंचायत क्षेत्र में। पंचायत समिति यहाँ पर हम नहीं कहेंगे, पंचायत समिति तो इससे बड़ा स्तर हो जाता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। सी इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। ग्राम सभा बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछे जाते हैं ग्राम सभा के बारे में। तो पंचायत में जो भी पंजीकृत मतदाता है उनसे मिलकर बनती है। जो पंजीकृत नहीं है, भले ही उनकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है और पंचायत में रहते हैं, वो इसमें शामिल नहीं होंगे ग्राम सभा में। अगला सवाल, राजस्थान में सूचना आयोग का गठन किस तिथि को किया गया? देखो 12 अक्टूबर 2005, एक तो आप ये तारीख रखेंगे। भारत में सूचना का अधिकार यानी आरटीआई कानून को लागू किया गया, राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है। इसको लागू करने के बाद सूचना आयोग बनाया गया, केंद्रीय सूचना आयोग भी बनाया गया, राज्य सूचना आयोग भी बनाया गया। अब आपको सवाल ये पूछा जा रहा है कि राजस्थान में जो राज्य सूचना आयोग है इसका गठन किस तिथि को किया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और पिछले शायद एक दो साल पहले राजस्थान के किसी एग्जाम में ये सवाल पूछा भी गया था। अब इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये तो पता हो सकता है कि 2006 में गठित हुआ, लेकिन तारीख समेत पूछ लिया गया, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, 18 अप्रैल 2006 को सूचना आयोग का गठन होता है। और एक फैक्ट और आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं कि राजस्थान के पहले प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे, तो श्री एम डी कोरानी, ये राजस्थान के प्रथम सूचना आयुक्त थे। अब आप मुझे यहाँ पर लिखकर बताइए कि राजस्थान के वर्तमान में सूचना आयुक्त कौन है, इन वर्तमान में कौन क्या है, ये आपको ध्यान में होना ही चाहिए। और इसके लिए आप रेगुलर जो क्रोनोलॉजी मैगजीन आती है उसको पढ़ते रहे, उसमें हर दूसरी मैगजीन में राजस्थान में देश में कौन क्या है वो सारी लास्ट में एक लिस्ट दे रखी होती है। तो आप अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी ज़रूर पढ़ें। और इसके तो मैंने अभी करंट अफेयर्स में इसको जोड़ भी दिया है, ये तो आपको पढ़ना ही है। अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी राजस्थान में किसी भी यहाँ पर शॉप में बहुत आराम से मिल जाती है। पंद्रह रुपये की मैगजीन आती है, पहले दस की आती थी, अब पंद्रह की कर दी है, मैटर भी थोड़ा बहुत बढ़ा दिया है। तो इस दस रुपये की पंद्रह रुपये की मैगजीन में भी पचास साठ पेज आते हैं। दो टेस्ट में मैं आपको इसको कवर करवा रहा हूँ, तीसरे टेस्ट में मैं इसका रिविज़न कर रहा हूँ, यानी तीन टेस्ट में आप इसको दो बार पढ़ लेंगे, है ना। और इससे बहुत इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें मैं मानता हूँ ये आर एस प्री तक को भी कवर कर लेती है। आर एस प्री में भी अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो काफ़ी है, ठीक है। तो मैं तो आर एस मेंस के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी मैंने यहाँ पर पढ़ी है। तो आर एस ये एक अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी थोड़ी सी मुश्किल ज़रूर लगती है ये, क्योंकि फैक्चुअल नॉलेज इसमें बहुत ज़्यादा है और थोड़े इसके पेज भी ऐसे ख़राब लगते हैं, थोड़ा पढ़ने में बोरिंग टाइप की लगती है। लेकिन इसको एक बार आप पढ़ने में अगर आप इंटरेस्ट क्रिएट कर लेंगे, उसके बाद इस एक छोटी सी मैगजीन जिसमें साठ से पैंसठ पेज होते हैं, बहुत नॉलेज भरी पड़ी है इसमें, आप बहुत कुछ नई नई चीज़ें सीखेंगे। आजकल इन्होंने बहुत अच्छा चेंजेस किया है कि ये कोई भी संस्था आती है, कोई भी व्यक्ति आता है, उसके बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड में नॉलेज भी देते हैं अलग बॉक्स में, तो आपसे आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसको आप ज़रूर पढ़ें अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी को। और हर तीन चार महीने में राजस्थान क्रोनोलॉजी मैगजीन भी आते हैं, उसको भी आप ज़रूर पढ़ें, बहुत अच्छे सवाल उसमें भी आपको मिलते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। 95 मताधिकार दिवस कब मनाया जाता है ये आपको बताना है। 26 जनवरी को, 25 जनवरी, 23 जनवरी, 28 जनवरी, 18 जनवरी। मेरे ख्याल से यह आपको आंसर आना चाहिए, बहुत आसान सा सवाल है। मतदाता दिवस भी इसको कह सकते हैं, राष्ट्रीय मतदाता, वास्तव में इसका नाम सही यही है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस, राष्ट्रीय मतदाता दिवस। मैं आपको इसके बारे में फैक्ट बता देता हूँ कुछ। भाग 15 में निर्वाचन आयोग का उल्लेख है, भाग 15 संविधान के निर्वाचन आयोग का उल्लेख है, ठीक है। कौन से आर्टिकल में ये भी बता देता हूँ, अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक यहाँ पर आता है। इस निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ? ये गठन होता है 25 जनवरी 1950। 26 जनवरी को हमारा गणतंत्र लागू हो गया था, संविधान लागू हो गया था, लेकिन निर्वाचन आयोग उससे पहले काम करना शुरू हो गया। 25 जनवरी 1950 में निर्वाचन आयोग का गठन भी हो गया। इसी 25 जनवरी को ध्यान में रखते हुए, देखो 25 जनवरी को बाद में यहाँ पर लगभग इकसठ वर्ष बाद मतदाता दिवस शुरू किया गया 25 जनवरी 2011 से। क्यों शुरू किया गया? कम मतदान परसेंटेज को कम देखते हुए मतदाता को जागरूक करने के लिए 2011 से हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। यानी ये मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को, क्योंकि 25 जनवरी को इसकी शुरुआत हुई थी। एक सवाल मैं आपको और बता देता हूँ 2020 का, वैसे अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तब तक 2021 का भी मतदाता दिवस आ जाएगा। 2020 का मतदाता दिवस की थीम क्या थी? कई बार एग्जाम में थीम भी पूछी जाती है। मैं 2020 की बता रहा हूँ, हो सकता है आपके एग्जाम तक 2021 की थीम भी आ जाए। तो 2020 की थीम थी सशक्त लोकतंत्र के लिए। मैं बोलकर यहाँ पर बता रहा हूँ, सशक्त लोकतंत्र के लिए निर्वाचन साक्षरता, ये इसकी थीम थी। अब आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में सर्वप्रथम लोकायुक्त की स्थापना कब हुई? देखो, केंद्र में लोकपाल होता है, राज्य में लोकायुक्त होता है। अभी नया जो कानून बना है वो 2013 का है, लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम। लेकिन लोकायुक्त का प्रोसेस बहुत पहले शुरू हो गया राज्यों में, ठीक है। लोकायुक्त बहुत, लोकपाल और लोकायुक्त गठन बहुत 40-50 साल पुरानी कहानी है, लेकिन ये 2013 में आकर अन्ना हजारे के बहुत बड़े आंदोलन हुए थे, आपने देखा होगा, ठीक है। उसके बाद भारत में लोकपाल बनता है।
ये कह रहा है राजस्थान में सर्वप्रथम लोकायुक्त कब बना, तो इसका सही आंसर, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये भी 28 अगस्त 1973। ये सवाल ऐसे हैं जो बार बार रिपीट होते हैं एग्जाम में, हमने वही सवाल आपको टेस्ट में दी जो बार बार रिपीट होने की संभावना है, ठीक है। तो 28 अगस्त 1973 को लोकायुक्त की स्थापना हुई और आपको ये भी पता होना चाहिए राजस्थान के पहले लोकायुक्त कौन थे, तो श्री I D दुआ, इनका नाम आता है, ये राजस्थान के पहले लोकायुक्त हैं। अब एक दो सवाल, पूरे देश में सबसे पहले लोकायुक्त कानून कहाँ बना, तो पहले कानून बना था उड़ीसा में, पर ध्यान रखना उड़ीसा में कानून तो बना था पर लागू नहीं हुआ। सबसे पहले लागू कहाँ पर हुआ लोकायुक्त, तो ये लागू होता है महाराष्ट्र में। ये दो फैक्ट ध्यान में रखना, 1970 में यहाँ पर कानून बनता है, 1971 में यहाँ पर लागू होता है, 1971 या 1972, मुझे थोड़ा सा एग्जैक्ट यहाँ पर कन्फ्यूज हो रहा है, मैं इसको फिलहाल छोड़ देता हूँ। महाराष्ट्र में फैक्ट जो इंपॉर्टेंट है कि महाराष्ट्र में 1970 में यहाँ पर कानून बना, लेकिन महाराष्ट्र में सबसे पहले इसको यहाँ पर लागू किया जाता है। राजस्थान में 1973 में लागू होता है, ठीक है। या कुछ फैक्ट्स आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, ग्राम पंचायत का निर्वाचन कराना किस पर निर्भर करता है? कलेक्टर पर करता है, चुनाव आयोग पर, केंद्र सरकार पर या राज्य सरकार पर? चुनाव आयोग में आप राज्य चुनाव आयोग कह सकते हैं, ये राज्य का चुनाव आयोग, ठीक है, क्योंकि हम राज्य की बात कर रहे हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? क्या कलेक्टर करवाता है, राज्य का चुनाव आयोग कराता है, केंद्र की सरकार या राज्य सरकार? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, राज्य की सरकार। चुनाव करवाना राज्य की सरकार पर निर्भर करता है कि किस समय करवाना है, ठीक है। राज्यपाल इसकी अधिसूचना जारी कर देगा, लेकिन चुनाव करवाना, संपन्न करवाना, ये जिम्मेदारी राज्य के चुनाव आयोग की होती है, चुनाव करवाना। लेकिन कब कराना है, किस तरह से कराना है, ये निर्वाचन कराना किस पर निर्भर करता है, ये राज्य सरकार। तो इसका ध्यान देना, इसका आंसर डी होगा। चुनाव आयोग इनकी प्रक्रिया कैसी होगी यहाँ पर, ठीक है, और चुनाव संपन्न करवाने का काम चुनाव आयोग कराता है, लेकिन ये निर्भर करता है राज्य सरकार पर, तो यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूज नहीं होगे आप। क्वेश्चन नंबर 98, निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग के द्वारा स्थानीय वित्त आयोग के निर्माण के विषय में सुझाव दिया गया? बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, प्रशासनिक सुधार आयोग, सरकारी आयोग। फटाफट से इसका आप जवाब बताइए अगर आपको आता है तो। तब तक मैं आपको दूसरा फैक्ट बताता हूँ, इसके बारे में मैंने आपको बता चुका हूँ। बलवंत राय मेहता गुजरात के सीएम थे उन्नीस सौ सत्तावन में, यहाँ पर इनकी अध्यक्षता में समिति गठित हुई, उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने रिपोर्ट सौंपी। 1977 में अशोक मेहता समिति आई थी। इसके बारे में खास बात है, इन्होंने द्विस्तरीय पंचायती राज की, पहले त्रिस्तरीय था, इन्होंने कहा दो स्तर पर होनी चाहिए, तो इनकी सबसे खास बात है द्विस्तरीय पंचायती राज की इन्होंने सिफारिश की। ये सवाल भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है। इन्होंने इस तरह का सुझाव भी दिया था कि जो चुनाव होता है पंचायत में वो दलीय प्रणाली के आधार पर होना चाहिए। जैसे आज सरपंच के चुनाव ऐसा थोड़ी होता है कि कांग्रेस पार्टी और दूसरी पार्टी या बीजेपी या और भी कोई पार्टी, प्रधान के चुनाव हो चाहे जिला प्रमुख में, वो दल के आधार पर होते हैं, लेकिन पंचायत के चुनाव दल के आधार पर नहीं होते। लेकिन उन्होंने ऐसी सिफारिश की थी, इसको खारिज कर दिया गया। द्विस्तरीय पंचायती राज होना चाहिए, ये भी बाद में सरकार ही बदल गई, ये सारी इनकी सिफारिश से खारिज हो गई। अशोक मेहता समिति कोई भी सिफारिश लागू नहीं हुई थी।
प्रशासनिक सुधार आयोग, इसके बारे में बता देता हूँ। दो प्रशासनिक सुधार आयोग बन चुके हैं, प्रथम और द्वितीय। प्रथम बना था 1966 में, दूसरा बना था 2005 में। इसके अध्यक्ष थे मोरारजी देसाई, जो बाद में देश के प्रधानमंत्री भी बने थे। ठीक है, 2005 में जो बने थे इनके अध्यक्ष थे वीरप्पा मोइली। ये ध्यान रखना है क्योंकि ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और सरकारी आयोग ये केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा के लिए बना था 1983 में, आर ए सरकारिया, रंजीत सिंह सरकारिया। अब सवाल के आंसर पर आते हैं। स्थानीय वित्त आयोग के निर्माण के विषय में एक वित्त आयोग होना चाहिए, राज्य वित्त आयोग, जो पंचायतों को फंडिंग करे, ऐसा सुझाव किसने दिया? तो इसका भी सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अशोक मेहता समिति। नेक्स्ट सवाल, राजस्थान की प्रथम महिला जिला प्रमुख यहाँ पर पूछा जा रहा है। राजस्थान की पहली महिला जिला प्रमुख कौन थी? किशोरी देवी, जानकी देवी, नगेंद्र बाला या महिमा देवी किंकर। ठीक है, इनका पूरा नाम था महिमा देवी किंकर। किशोरी देवी, किशोरी देवी एक जाट महिला थी, इनके बारे में आपने राजस्थान इतिहास में पढ़ा होगा। दस हज़ार महिलाओं का, जाट महिलाओं का नेतृत्व किया था उन्होंने। ठीक है, इनके बारे में आता है जानकी देवी बजाज, ये जमनालाल बजाज जी की पत्नी थी। नगेंद्र बाला, देखो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा राजस्थान की पहली महिला जिला प्रमुख श्रीमती नगेंद्र बाला, ये कोटा जिले की सबसे पहले जिला प्रमुख बनी थी। इनके बारे में एक दो फैक्ट, ये दो बार विधायक भी रह चुकी है कांग्रेस पार्टी से, और ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी केसरी सिंह बारहठ की पौत्री थी। केसरी सिंह बारहठ की पौत्री थी ये। ठीक है, नगेंद्र बाला तो बहुत एक स्वतंत्रता सेनानी भी थी। स्वतंत्रता का जो आंदोलन चल रहा था उन्होंने इन, इनमें भी उन्होंने बढ़ चढ़कर यहाँ पर हिस्सा लिया था। अब बात कर रहे हैं हम अंतिम सवाल, क्वेश्चन नंबर सौ, राज्य विधानमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्यपाल राज्य के विधानमंडल का अभिन्न अंग नहीं होता है, जबकि राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होता है। सवाल पूछ रहा कौन सा कथन सही है? आपको पता चल गया होगा पहला कथन गलत है। अभी हमने पढ़ा था अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, इसके तहत विधानमंडल के तीन अंग होते हैं, विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल। राज्यपाल भी विधानमंडल का अभिन्न अंग होता है। पहला कथन गलत हो चुका है। राज्य की विधान परिषद का सृजन या उत्सादन, उत्पादन नहीं लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे उत्सादन करने, उत्सादन का मतलब होता है समाप्त करने की शक्ति राज्य की विधानसभा में निहित है, ये भी गलत है। अंतिम निर्णय संसद का होगा, न कि राज्य की विधानसभा। राज्य की विधानसभा न तो बना सकती है न ही समाप्त कर सकती है, तो दोनों ही कथन गलत है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया? ये सारे सौ सवाल हो गए, आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो कमेंट लिखकर मुझे बताइए, दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हैं, ये आपके कमेंट मुझे उत्साहित करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thank you.